जै महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप दो, आसा करता हूं, भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे, खुस होंगे, खुसिया बाटते होंगे, खुसिया बाटने से खुसिया बढ़ती हैं, और खुस रहने से मुस्कली हमेशा के लिए दूर हो जाती है, दोस्तों जीवन में ऐसा अनिको बार हो जाता है कि जब बहुत ज़्यादा प्रेत्रे करने के बाउजूद भी हम परेशानी से निपट नहीं पाते हैं उसका छुटकाया नहीं पाते हैं ऐसे समय पर हमको ज़रुवत पड़ती है किसी ऐसी सकती कि ऐसी पार लोकिक सकती कि कि जो आपकी मदद करे जो आपको उस संकट में से निकाले आप जिस दूइधा में फस गए हैं जिस गहरी खाई में आप पड़े हैं दलदल में दब गए हैं वहाँ से अब आपकी ताकत नहीं है निकलने की आपने अपना पूरा जोड लगा लिया लेकिन फिर भी आप उसमें से निकल नहीं पा रहे हैं तब आपको जरुरोत पड़ती है एक ऐसी सकती की आपने कई दफे पड़ा होगा अखबारों में, चेनल में, टीवी में आपने देखा होगा कि कोई व्यक्ति किसी गाड़ी में बैठा था उसका भेंकर एक्सिडेंट हुआ और व्यक्ति जरासे के लिए बच गया कई दफे लोगों ने अपने ऐसे अनुभव बताए हैं कि कहीं वो गिर रहे थे, कहीं एक्सिडेंट हो रहा था कुछ एसी घटना घट रही थी, जिसमें उनका मरना निश्चित था, उनकी जान जाना तय थी तो भी कोई एक सक्ति ने अच्छानक आकर उनको हटा दिया वहां से इसी कई घटना गंती हैं कि जो व्यक्ति को एकदम लाश्ट मॉमेंट पर निकाल कर ले जाती हैं ये तो काफी बड़ी घटना हैं, लेकिन आपको एसी ही एक चुमतकार की जुरूरत होती है कि कास कहीं से एक चुमतकार हो जाए कि आप जिस जगा फसे हैं वहां से निकल जाए तो दोस्तों इस कल्यूग में मैं हमेसा कहता हूँ महाकाल के दरबार में जाएए, हनुमान जी के दरबार में जाएए क्योंकि ये वो देव हैं जो कल्यूग में आपको किसी भी समस्या से निकाल सकते हैं तो आज जो मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूँ वो हनुमान जी के बारे में हैं के दी हनुमान जी के महाँ पर आप ये क्रिया करते हैं तो फिर समझ जाईए कि आप चाहे जितनी भी बड़ी मुसीबत में क्यों न हो चाहे पैसे से लगती तकलीफ हो चाहे आपका कोई दूर चला गया हो चाहे कोई बहुत बड़ी बीमारी ही क्यों न आनपड़ी हो चाहे गोर संकट में आप क्यों न पसे हो लेकिन इस उपाय के बाद में वो जो संचराचर देव हैं वो स्वेम आपकी मदद करेंगे और वो स्वेम आपको ये जो भी मुसीबत है आपकी उस मुसिबत में से आपको बाहर निकल कर निकल आएंगे बार बार कहता हूं कि कोई भी उपाय कीजिए कोई भी चीज कीजिए ये सारी पार लोकिक सक्तिया हैं इसमें आपकी स्रद्धा की बहुत ज़्यादा जरूर परती है ये आपके भाव को ही सुनते हैं ये आपके भाव और भक्ति को ही सुनते हैं येही निवेदन हैं इनको और कोई चीज नहीं चाहिए लेकिन क्योंके हम सारी रीक रूप से भी बंदे हुए हैं इस पिंड से बंदे हैं तो इसके लिए कोई न कोई चीज हमको अर्पित करनी होती है उस भाव के स्वरूप में और साथ में आपके भाव को आप पदर्सित कीजिए देखना दोस्तों आपके काम कितनी जल्दे बन जाएंगे देखते ही देखते हैं आपके काम बन जाएंगे चाहे आपका कितना ही लाको करोनों का घाटा क्यों ना हुआ हो चाहिए आपका बिजनस एकदम डबा गूल क्यों न हो गया हो कोई भी समस्या और सारी समस्या का निदान आपको यहां पर मिलेगा तो चलिए में बताता हूं आपको उपाय करना क्या लेकिन इसके पहले यदि आप मेरी चैनल में नहे हैं और अगर अब तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से कर दिखिए बेल आइकन को प्रेस कर दिखिए इससे मेरे द्वारा बताएगे उपाय आप तक आसानी से और तेजी से पहुंचेंगे जिने करके आप सुख में जीवन वेतित कर पाएंगे तो चली मैं बताता हूँ उपाय में आपको करना क्या है मंगलवार के दिन से इस उपाय को प्रारंब करना है आपको हो सके तो इस उपाय को आप सवेरे के समय करें सुर्योदय के समय पर करें सुर्योदय मतलब सुर्योदय के एका धंटा के आसपास कर लें पितर पितर कर लें उससे ज़्यादा लेट ने करें यदि आपके पास में समय का अभाव हो आप ऐसे किसी काम में वैस्त हों फिर तो वो देव किसी भी समय को नहीं देखते हैं आपकी सिर्फ भावना को देखते हैं जैसा मैंने बताया तो फिर आप इसे कभी भी कर सकते हैं लेकिन यदि possible हो और यदि समय हो तो फिर उसी समय पे करना क्योंकि वो भी देखते हैं कि आपके पास में समय है तो आप हो सके तो सवेले के समय में इस क्रिया को करें के एक कच्छा सूत का धागा लेती है उसमें आप दो लोंगों का एक साथ बांद लें नी दो लोंगों का एक जोडा बनता है और ऐसे आपको नो जोडे बनाने तीन तीन उंग्लियों का गेप देखा लें पर लों चोडें हो जाएंगे दो लोग का एक जोड़ा ऐसे नो जोड़े बनाने हैं तो कितने हो जाएंगे नो को यदि दो से गुना कर देंगे तो अठरा लोगे हो जाएंगे आपके जोड़े टोटल आपको नो बनाने के हैं अब आप हनुमान जी के मंदिर में चले जाएं जो भी आपके नजदीक में हनुमान जी का मंदिर है वहाँ पर आप चले जाएं और हनुमान जी को संपून प्रेम और निष्ठा के साथ ये जो लोंग की माला है ये पहना दे इसके बाद में आप उनसे कहें मैं जो कहता हूँ वो आपको कहना है वीर वीर आप ही है महावीर जो भूकों को खिलाते हैं खीर जो नंगों को पहनाते हैं चीर जो सूखी नदी में बहाते हैं नीर ऐसे आप ही हैं सच्चे वीर आपकी जय हो आपको ये कह देना है और इसके बाद में हाथ जोड़ करके संपूर्ण भाव के साथ मैं हर बार कहता हूँ भाव में एकदम निर्मनता होनी चाहिए सुद्धता होनी चाहिए हाथ जोड़ करके खड़े हो जाएं और संपूर्ण भाव के साथ आपकी जो कोई भी वेदना है आपकी जो कोई भी इच्छा है रख दीजिए उनके दर्बार में बोल दीजिए उनसे बस ये क्रिया आपको लगातार नो मंगलवार तक करनी है और फिर आप देखेंगे जिन लोगों ने भी की है ज्यादा से ज्यादा लोगों भी समस्या नो मंगलवार के भीतर भीतर वैसे तो वो जैसे ही सुरू करते हैं उनकी समस्या का समाधान होने लग जाता है 9 मंगरवार के बीतर बीतर आपकी समस्यागा समाधान हो जाएगा कामकाज होगा तो चल पड़ेगा चाहे कुछ भी होगा चल पड़ेगा 9 मंगरवार तक लगातार मंदिर जाना है 9 लोंग के जोड़े की माला चड़ानी है मैंने जो बताया वो कहना है आपकी प्रांपना रखनी घर आजाना है बस और अपने काम काज में लग जाएए आपका काम उन पर छोड़ दीगे वो कर देंगे जो कोई भी आपकी परिसानी है वो निप्टा देंगे दोस्तों काफी बहतरीन उपा है सात्रीक उपा है ज्यादा से ज्यादा लोगों में सेल करें कि ज्यादा से ज्यादा लोगों के काम बने और ताकि आपको उनका पुनिवताब मिलता रहे तो चलिए दोस्तों अब इसी उपाई के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग करिए लिए उप्रिकास और अपने जिए में लामानुच होते रहे हैं धन्यवाराद